StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आपको पता है हर दो महीने में आरबीआई की monetary policy कमेटी की मीटिंग होती है और बहुत सारे इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए जाते हैं। यहां पर आप देख सकते हो इस बार मॉनेटरी पॉलिसी ने लोन जो प्रोसेसिंग होता है उसको लेकर कुछ बड़े बदलाव किए हैं, जिसकी वजह से जो कंज्यूमर्स हैं उनको काफी फायदा होगा, ट्रांसपेरेंसी आएगी और आपको पता चल सकेगा कि एग्जैक्ट अमाउंट देना कितना है। क्योंकि कई बार आपने देखा होगा कि यहां पर बैंक आपको दिखाते तो कुछ और है, लेकिन एक्चुअल जब आपसे फीस लिया जाता है वो कहीं ना कहीं ज्यादा होता है। तो वो सारी चीजें आपसे खत्म हो जाएंगी। और साथ ही साथ मॉनेटरी पॉलिसी मीटिंग में कौन-कौन सी बड़ी बातें कही गई हैं, रेपो रेट को क्या बोला गया है, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन करते हैं, मैं आपको बता दूं हमारा फाउंडेशन बैच अवेलेबल है। ये एक ऐसा बैच है दोस्तों, इसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है। इसके अंदर आपको पर्सनल मेंटर मिलता है, लाइव सेशन हो गए, रिविजन टेस्ट हो गया, डेली आंसर राइटिंग, कुछ भी आपका नहीं छूटेगा। मतलब एक बैच लेकर आप पूरी तैयारी कर सकते हैं यूपीएससी की। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके साथ साथ अगर आप प्रीलिम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं 26 मई वाला, तो उसके लिए एस आई पी प्लस ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उनका डिसीजन आया सुबह और बताया गया कि यहां पर जो रेपो रेट है उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया जाएगा। अब आपको पता ही होगा रेपो रेट वो रेट होता है जिस ब्याज दर पर जो बैंक हैं वो आरबीआई से उधार लेते हैं। अगर रेपो रेट बढ़ेगा तो जो बैंक्स आपको उधार देते हैं, चाहे होम लोन हो गया, कार लोन हो गया, जितने भी लोन्स होते हैं वो भी महंगे हो जाते हैं। लेकिन आपको पता ही है कि ये जो रेपो रेट का डिसीजन होता है वो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी की जो कमेटी होती है उनके द्वारा लिया जाता है। अब इसके अंदर आप देख सकते हो टोटल 6 मेंबर्स होते हैं, जिसमें आरबीआई गवर्नर तो होता ही है, फिर इसके साथ साथ आरबीआई के 2 मेंबर्स होते हैं और गवर्नमेंट के द्वारा नॉमिनेटेड 3 मेंबर्स होते हैं। तो ये 6 लोग मिलकर वोटिंग के माध्यम से डिसाइड करते हैं। अगर मान लीजिए थ्री इज टू थ्री हो जाता है तो जो फाइनल डिसीजन होता है वो आरबीआई गवर्नर का होता है। तो इस वाले डिसीजन में मैं आपको बता दूं 5 लोग फेवर में थे कि जो रेट है उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया जाए, तो इसकी वजह से यहां पर जो स्टेटस को है रेट में वो रखा गया। और साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए कि पिछले एक साल से, जी हां पिछले 6 बार से जब भी मीटिंग हुई है तो यहां पर रेपो रेट को उतना ही रखा गया। कितना? 6.5% रखा गया है। एक्चुअली अगर आप देखेंगे तो 2022 से लेकर, मतलब 2022 में अगर आप देखिए तो रेपो रेट बढ़ने की शुरुआत हुई थी क्योंकि inflation ज्यादा हो रहा था, और बढ़ते बढ़ते ये करते करते अब ये 6.5% पर आ गया। लेकिन लास्ट टाइम जब चेंज किया गया था वो था फरवरी 2021 और तब से लेकर अभी तक आप देख सकते हैं इसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। तो जाहिर सी बात है इसका असर यही होगा कि यहां पर जो आप लोन पर इंटरेस्ट दे रहे थे, ईएमआई आपका जा रहा था, वो ऑलमोस्ट लगभग लगभग वही रहेगा आपका, ठीक है। तो ये तो चलो चीज हो गया। अब हम देख लेते हैं कि यहां का बाकी के जो हाईलाइट्स हैं इस मीटिंग के वो क्या क्या है, उसके बाद मैं लोन वाले पर आऊंगा। देखिए यहां पर एक चीज आपको समझना है कि जो रेपो रेट को इतना ही रखा गया, इसका मेन कारण यह है कि अभी भी inflation थोड़ा सा हायर साइड में है, क्योंकि जो सोचा जा रहा था कि inflation कम होगा और रेपो रेट शायद कम हो सकता है, उसमें अभी शायद देखने को नहीं मिल रहा है। और देखना होगा अल्टीमेटली, ऑल्दो प्रेडिक्शन तो ये लगाया जा रहा है कि आगे आने वाले चार पांच महीने के बाद जो रेपो रेट है इसको वापस से कम किया जाए ताकि लोग, लोग जो अपना ईएमआई दे रहे हैं, इंटरेस्ट दे रहे हैं, उसमें थोड़ी सी गिरावट आए। लेकिन वो तब तक नहीं हो सकेगा जब तक हम inflation पर पूरी तरह कंट्रोल नहीं पा लेते। ऑल्दो अगर आप देखोगे जो monetary policy कमेटी होती है उनका मेन मकसद होता है कि जो हमारा inflation है, सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, वो चार परसेंट से छह परसेंट के बीच में रहे। लेकिन ये चार से छह परसेंट में आप देखोगे तो ये ऊपरी साइड में रहा है five point five percent, five point seven percent. और आप देख सकते हैं जो करंट फाइनेंशियल ईयर है दो हज़ार बाईस तेईस का, इसमें inflation 5.4 परसेंट रहने के अनुसार है। लेकिन जो अगला फाइनेंशियल ईयर है ये गिरकर शायद 4.5 परसेंट हो सकता है। तो अगर ये होता है तब तो आप कह सकते हैं कि जो रेपो रेट है इसको फर्दर गिराने की शुरुआत की जाएगी, लेकिन वो समय बताएगा। और इसके अलावा अगर हम जीडीपी की बात करें कि जीडीपी पे क्या हो रहा है इसको लेकर, तो मैं आपको बता दूं 2024-25 जो अगला फाइनेंशियल ईयर होगा उसमें हमारी जीडीपी 7 परसेंट हो सकती है, ऐसा आरबीआई ने अनुमान लगाया। ये आप देख सकते हो यहां पर 2024-25 का जो प्रेडिक्शन है वो 7 परसेंट किया गया है। और जो अभी प्रेजेंट में फाइनेंशियल ईयर है इसको आरबीआई ने बढ़ाकर 7 परसेंट से 7.3 परसेंट कर दिया है, जो कि एक अच्छी बात है। इनफैक्ट पूरे दुनिया में आप मेजर इकोनॉमीज में देखो तो सबसे ज्यादा ग्रोथ रेट इस समय भारत की ही देखने को मिलेगी जीडीपी में अगर हम बात करें तो। और इसके अलावा यहां पर और भी कुछ चीजें बोली गई हैं, जैसे ये बोला गया है कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर जो इन्वेस्टमेंट साइकिल है वो धीरे धीरे गति पकड़ रहा है। देखो अभी प्रॉब्लम क्या थी पिछले कुछ समय से कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर इन्वेस्टमेंट बढ़ नहीं रहा था, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। भले ही गवर्नमेंट कितना भी खर्च कर ले, इन्वेस्टमेंट बढ़ा ले, कैपिटल एक्सपेंडिचर कर ले, प्राइवेट सेक्टर के बिना आप जीडीपी को तेजी से नहीं बढ़ा सकते। तो आरबीआई गवर्नर का कहना था कि चलो इसमें धीरे धीरे बढ़ोतरी हो रही है। जहां तक फॉरेक्स रिजर्व का सवाल है तो देखिए हम काफी कंफर्टेबल पोजीशन पर हैं। 622 बिलियन डॉलर का फॉरेक्स रिजर्व आपको देखने को मिलेगा। फिर इसके अलावा यहां पर फाइनेंशियल सिस्टम की हम बात करें डोमेस्टिक में तो वो भी रिजिलियंट है। ऑल्दो आपने देखा होगा रिसेंटली पेटीएम वगैरह को कुछ लेकर कदम उठाए गए थे, but as such financial system में कोई गड़बड़ी नहीं है, सब कुछ ठीक चल रहा है, ऐसा आरबीआई गवर्नर ने कहा है। इसके अलावा यहां पर आपको पता होगा पिछले कुछ समय से यहां पर कोशिश हो रही है आरबीआई के द्वारा कि जो सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी है, क्रिप्टो करेंसी का एक तरह से ऑल्टरनेटिव लाने की कोशिश की जा रही है ताकि जो डिजिटल करेंसी है उसको एक तरह से स्टार्ट किया जा सके। तो उसके लिए जो ऑफलाइन फैसिलिटी है वो भी आरबीआई लाने की कोशिश करेगा ताकि जो दूर दराज के इलाके हैं जहां पर इंटरनेट कनेक्टिविटी शायद कम है, पुअर है, वहां पर भी इसको चलाया जा सके। इसके अलावा यहां पर जो एक्सचेंज रेट है इंडियन रूपी का डॉलर के मुकाबले, वो बताया जा रहा है आरबीआई के द्वारा कंपेयर टू अदर इकोनॉमीज हम थोड़े से स्टेबल ही हैं। मतलब कि भले ही यहाँ पर रूपी में अगर आप देखोगे तो हल्की फुल्की गिरावट हुई है डॉलर के मुकाबले, लेकिन बाकी इकोनॉमीज के मुकाबले हम स्टेबल हैं। इसके अलावा इंडियन इकोनॉमी यहाँ पर कॉन्फिडेंट प्रोग्रेस कर रहा है ग्रोथ के मामले में हर एक चीज में, और साथ ही साथ रूरल में डिमांड की जो कमी हो रही थी अब उसमें भी धीरे धीरे पेस आ रहा है। एक्चुअली अगर आप देखिए हमारे भारत में जो अर्बन एरियाज हैं वहां पर कंजम्पशन ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन आपको पता ही हमारे देश की जो बड़ी आबादी है वो रूरल एरियाज में रहती है अभी भी। तो यहां पर रूरल जो डिमांड है उसमें बढ़ोतरी होना जरूरी है ताकि हमारे जीडीपी में उछाल आ सके। तो यहां पर आरबीआई गवर्नर ने कहा है कि अगेन रूरल डिमांड जो है वो धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है। फिर इसके अलावा आपने देखा होगा कि जो बजट आया था अभी उसमें यहां पर जो फिस्कल डेफिसिट है उसको कंट्रोल में रखा है सरकार ने। एक्चुअली पिछली बार अनुमान लगाया गया था कि 2023-24 में हमारा फिस्कल डेफिसिट 5.9% ऑफ जीडीपी हो सकता है, लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखोगे अभी जो बजट आया था उसमें फर्दर इसको घटाकर 5.8% किया गया है और अगला जो फाइनेंशियल ईयर है 2024-25 का, इसको फर्दर गिराकर 5.1% लाएगी सरकार। ठीक है, तो ये एक बड़ी बात है और इसको लेकर तारीफ किया आरबीआई गवर्नर ने। फिर इसके साथ साथ यहां पर inflation को लेकर जो चिंता है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है आपका फूड के प्राइसेज। जो फूड वाले प्राइसेज हैं उसमें बढ़ोतरी की वजह से ओवरऑल inflation में थोड़ी सी चिंता हो रही है। फिर जियोपॉलिटिकल टेंशन्स वगैरह हैं वो बेसिकली जो सप्लाई चेन है उसको इंपैक्ट कर रहा है। और ओवरऑल अगर हम बात करें 2024-25 में जो हमारा जीडीपी ग्रोथ होगा वो काफी हद तक डिपेंड करेगा बाकी फैक्टर्स पर। ऑल्दो यहां पर बताया गया है कि राबी जो सोइंग है उसमें काफी अच्छी खासी रिकवरी हुई है। फिर इसके अलावा जो मैन्युफैक्चरिंग है उसमें प्रॉफिटेबिलिटी देखने को मिल रही है कंपनीज में। सर्विस सेक्टर जो है हमारे इकोनॉमी एक्टिविटी को सपोर्ट कर रहा है। तो ओवरऑल ठीक ठाक सिचुएशन है, ऐसा आरबीआई गवर्नर ने कहा है। अब मैं आता हूं कि यहां पर एक बड़ा डिसीजन लिया गया है रिगार्डिंग द लोन. देखिए, आप जो लोन लेते हैं स्पेशली जो रिटेल लोन, जब मैं रिटेल लोन कहता हूं गाड़ी का लोन हो गया, होम लोन हो गया, ज्यादातर पर्सनल लोन से लेकर हर एक जो लोन आप लेते हो, और साथ ही साथ जो बिजनेसेस हैं एमएसएमई वाले, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज, ये लोग जो लोन लेते हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी ट्रांसपेरेंसी आरबीआई लेकर आई है। यहां पर अब क्या करना होगा, जितने भी बैंक्स हैं, जितने भी फिनटेक्स हैं, मतलब फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज वाले जो कंपनीज हैं, वो वहां जहां से भी आप लोन लेते हो ना, अब अब से उनको यहां पर एक की फैक्ट स्टेटमेंट जारी करना होगा। अब ये की फैक्ट स्टेटमेंट क्या है, जैसे यूजुअली कई बार क्या होता है कि अगर आप बैंक में जाते हो, कहीं पे भी जाते हो, आप लोन लेते हो, आप पूछते हो ना कि यहां पर इंटरेस्ट रेट कितना है, तो वहां का जो बैंक है वो कह देता है कि चलो अभी होम लोन अगर आप लोगे तो 8.8% इंटरेस्ट है, ठीक है, ये इंटरेस्ट लगेगा। तो आपको लगता है कि चलो ठीक है, यहां पर लोन सस्ता मिल रहा है।
लेकिन बैकग्राउंड से पीछे से क्या करता है वो बैंक, कई बार प्रोसेसिंग फी वगैरह ज़्यादा कर देता है, डॉक्यूमेंट चार्जेस वगैरह ज़्यादा कर देता है। और कई बार मान लीजिए आप, आप किसी टाइम ईएमआई नहीं पे कर पाए तो आपके ऊपर जो पेनल्टीज लगाई जाती हैं वो बहुत ज़्यादा हैवी होती हैं। तो वो सारी चीज़ें आपको क्रिस्टल क्लियर पहले नहीं बताया जाता। लेकिन अब देखिए क्या करना होगा, यहां पर जब आप ये सारे लोन लोगे तो अब आपको एक सिंपल फॉर्मेट में, मतलब एक पेज में आपको सिंपली एक की फैक्ट स्टेटमेंट दिया जाएगा कि आपका एक्चुअल में ओवरऑल चार्जेस क्या है, मतलब उसके अलावा कोई भी चार्जेस बैंक नहीं ले सकता। और सिर्फ बैंक नहीं, ध्यान रखिएगा मैं बार-बार कह रहा हूं कि चाहे बैंक से आप पैसा ले रहे हो या फिर फिनटेक हो गया, आजकल हो गया है ना बहुत सारे फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी की जो कंपनीज आ गई हैं वो आपको लोन देती हैं छोटे-छोटे, तो वहां से भी, जहां से भी आप लोन लेते हो एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट में आपको सब कुछ बताया जाएगा, जिससे एक बहुत बड़ी ट्रांसपेरेंसी आ सकेगी। लेकिन देखिए क्या हुआ कि जब आरबीआई का ये डिसीजन आया, ये स्पेशली लोन वाला जो मैंने आपको बताया इसको लेकर, इसकी वजह से स्टॉक मार्केट में थोड़ी गिरावट देखने को मिली। अब इसका कारण क्या है, देखो स्पेशली अगर आप निफ्टी बैंक देखोगे, निफ्टी बैंक बेसिकली क्या होता है, ये एक इंडेक्स है जो हमारा बैंकिंग सेक्टर है उसको रिप्रेजेंट करता है, जो बड़े-बड़े बैंक्स है ना उसको रिप्रेजेंट करता है। तो क्या हुआ है कि अभी तक प्राइवेट सेक्टर बैंक जो है वो काफी सारा पैसा कमाते थे, कि मतलब जो लोन वगैरह है पीछे से चार्जेस वगैरह ले लेते थे, डॉक्यूमेंट के चार्जेस, फीस हो गया, तो उससे उनको काफी अच्छी खासी मोटी कमाई होती थी। लेकिन अब आरबीआई का ये जो डिसीजन आया है, इससे स्पेशली जो प्राइवेट बैंक्स हैं उनको थोड़ा बहुत लॉस होगा, ये बात सही है। और इसी की वजह से क्या हुआ है कि उनको लॉस होने की वजह से यहां पर जो निफ्टी बैंक है उसमें बड़ी गिरावट, आप देख सकते हैं ये 46,200 के आसपास चल रहा था एक समय, और ये गिरकर लगभग 45,200 के आसपास आ गया था, ठीक है, लोएस्ट पॉइंट पर 1000 पॉइंट्स की लगभग गिरावट हुई थी। तो ये एक मेन कारण था। और दूसरा मैंने आपको बताया कि यहाँ पर जो रेपो रेट है अभी उसमें गिरावट नहीं किया है आरबीआई ने, तो उसकी वजह से भी अब देखना होगा कब तक ये गिरावट होती है नहीं होती है, लेकिन ओवरऑल स्टॉक मार्केट में ये एक मेजर कारण था जिसकी वजह से ये गिरावट देखने को मिली। खैर आई होप कि आपको इस पूरे वीडियो में अच्छे से समझ में आ गया होगा क्या क्या हुआ है आज। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो, interest payable on savings banks account in India is whether it is regulated और नॉट रेगुलेटेड, क्या है, कौन रेगुलेट करता है जो इंटरेस्ट मिलता है आपको सेविंग्स बैंक अकाउंट पर उस पर। और इसका जो राइट आंसर है आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, कोर्स लेना चाहते हैं स्टडी आई के ऊपर, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।